जैपुर से कुर्दे भगवान आपकी चरणों में कोटी-कोटी पढ़ाओ भगवान मेरे मन में चिंता और विश्वास का भाव समय समय पर आता है जिससे मैं दूर करने का प्रयास भी करती हूँ पर ये प्रकट होता रहता है मैं किस प्रकार अपना विश्वास बढ़ा सकती हूँ? नाम जब जैसे जैसे पाप नश्ट होगा तो हदय में प्रकाश होता है ज्यान का हमें विश्वास का होता है जब हमारी अनुभूति में आवे कुछ ना दूसरों के अनुभूतियां तो हम सुन रहें पर हमारी अनुभूति तो है ने तो हमें विश्वास नहीं होता है हमारी अनुभूती कैसे तो अनुभूती करने वाले जो हमारे करण हैं अन्ता करण मन बुद्धी चित आम ये मलिन हो चुके हैं इनको निर्मल किया जाए तो हमारे अनुभूती होने लगेगी श्री भगवान है ये अनुभू होने लगेगा हमारी बात प्रभू शुन रहे ह उत्तर मिलने लगेगा हमारी चाहत प्रभू देख रहे हैं आपके सामने उसका परिणाम आने लगेगा बिन विश्वास भगति नहीं ते बीन द्रवहिन राम राम कृपा बिन शपनियू जीव न लभ विश्वाम बिना भगवान की कृपा के श्वपनियू में भी जीव को शान्ती नहीं मिल सकती और भगवान की क्रपा का अनुभो वक्ति का अनुभो विश्वास से होता है अब ये विश्वास बड़ा कीमती चीज है भगवान पर विश्वास हो गया मतब काम बन गया तो मली नंताकरण में संसय बना रहता है निर्मल हर्दय में विश्वास रह कोई नहीं कह सकता मुझे पता नहीं क्योंकि तत्काल आपको आदेश होगा अंदर से गलत है और आप जलोगे तत्काल क्योंकि भगवान सब के इरदें बैठे कोई नहीं कह सकता मुझे पता नहीं था कि गलत काम है जो गंदी बात है जो गंदे आच्रण है जो बुरी बात है वो सब को पता है, अब जब जानभूज करके बुरा कर रहे हो, तो फिर पाप क्या होता है, आवरन होता है, वो शत्य को ढख दाता है, और हम नाम जब करें, बुरे आचरनों से बचे, पहले बचे, नाम जब करें, तो हमारा हरद है पवित्र होना शुरू हो जाएगा, अब पर नाम जब भी थोड़ा कर रहें तो बहुत काल तक आपको कुछ अन्वों नहीं होगा जब तक गंदे आचरन उपर विजय नहीं प्राप्त करोगे नाम जब अच्छे आचरन तो धीरे धीरे सत्संग सुनेने से भगवान की कृपा से भगवान पर विश्वास हो जाए किस का प्रश्वास हाँ विश्वास पर विश्वास की कमी हो जाती है परी जनों पर विश्वास नहीं कर पाते हैं देखो देखो जो हमारा विश्वास होता है ना तो हमें कोई भी अविश्वासी नजर नहीं आता और जब हम द्रड विश्वास करते हैं ना तो हम आपको कहते आज तक जीवन में कभी विश्वास घात नहीं हुआ आज तक तुम से कितने लोग मिलते हैं तुम जानो लेकिन हमसे लाखों करोणों लोग मिल चुके हमको अल्हाद होता है आपसे बात करके आपसे मिलके आपके जाने के बाद जब आप जाते हैं तो हमारा हरदे शांत और प्रशन होता है कि इतनी हमारी भगवत सेवा बन गई, इतने सुरूपों में आये हुए जनों की सेवा बन गई, हम बाणी के द्वारा, दृष्टी के द्वारा इनको सबको शुक पहुंचाया, देखो हमारी विश्वास की कमी है इसलिए है दोष्टपन होता है, हमारा द्रडविश्वास हो, बस हमें अपने को सुधार तो सठीक हो जाएगा, परिवार में, समाज में, राष्ट्र में, जब हम शत्य रहेंगे, धर्म से रहेंगे, तो जो धोखे बाच कप्टी है न, वो भी आके सत्य और धर्म, कम से कम हमारे सामने तो, इतना समझो, हमारे साथ, हमारे सामने कम से कम, सत्य और धर्म से बैटेगा, इसके बाद जब फिर हवा लगेगी तो बात अलग है, और अगर रंग चड़ गया तो आजीवन के लिए सत्य और धर्म से चल पड़ेगा, यह बात सुझो, हमको अपनी कमी को द अरे अनुकुलता में जय जय में नमस्कार में प्रणाम में तो सब महान है महान तो तब है जब गाली हो प्रतिकुलता हो और हम निकल जाएं वहां से हमारे अंदर कोई प्रभाव न पड़े तब तो बात समझ में आती है तो पहले आप अपने को मजबूत कीजिए आपका करत जो जो उस पर ध्यान देजिए साससूर से आपको विवार कैसा करना है पती से कैसा विवार करना है परिवार के जो निज सदस्य जने उनके साथ कैसा वरताओ करना है यह आपका वो आपके साथ कैसा करते हैं प्रभू देखेंगे आप अपने वरताओ से हो तो दुखी नही यदि आप हमें दुख देते हैं, तो हम सहेंगे इसका परिणाम जिसका हम पालन कर रहे हैं, वो तुम्हें देगा, हम रोश पावक्स हो जरे, तो हमको चिंता क्या तरदी है, इसलिए सावधान, अगर हम ऐसी बाहरी बिवार ब्रती में रहे तो कले, असान्ती, जगडा, तो ग्रेस्ती क्या रहेगी, वो तो बहुत दंड विधान वाला नर्क समझ लो, जिस परिवार में कले है, जगडा है, असान्ती है, मार पीड, वो क्या जीवन है, अगर एक-एक समनना सुरू हो जाए, तो समाज सुधर जाए, हम लोगों के मन में क्या रहता है, ये सुधर जा लेकिन तुम मनमानी नहीं कर सकते हो, बस यहीं बिगाड हो जाता है, हम दूसरे को समानना चाहते है, दूसरे को सत्य पे, दूसरे को धर्म में हो हम, हम स्वयन नहीं, ये बात बिगड जाती है, हम अपने धर्म का पालन करे, तो निश्चित हम सुखी होंगे, वो हमारा प् धर्म से चलो जो विरोध करें वो भगवान की तरफ देखो कि देखो प्रूब आपकी आग्या में चल रहे हैं आप मुझे शामर्थ दीजिए और आप रक्षा कीजिए वो सब विधान कर देते हैं पक्का विश्वास कीजिएगा मादोशिंग राजा और उनकी पतनी थे रतनावती जी उनका चरित्र पढ़ना भारी बिरोध पैदा कर दिया कि आप संत समागम नहीं कर सकती आप संतों के वीविच मुड मुडा करके महल छोड़कर संतों के बीच में अपने ठाकुर जी के लिए नहीं खाऊंगी तुम्हार मैं राजरानी नहीं रहूँगी मैं भगवान की भक्ता हूँ और अपने भगवत प्रेमी महत्माव का संग करूँगी अब उनको लगा भारी बेजिती की बात है एक राजा की पतनी राजाक से बिरोध करके ऐसे संत सबा में संत साला में वहीं छोड़ दिया जाए में लाया गया और वो शब उपर बालकनी में राज महलों की खड़े होगे कि अब देखें सिंग कैसे उनको मारेगा कैसे तो पिंजड़े से खुला सिंग आगे बढ़ा तो दासी जो उनकी सेवा में भगवत भजन में लगाया था उसने का महारानी सिंग तो आरती करने जा प्रणाम किया सबके होश उड़ गए जंगली सिंग लाए और मारी छलांते जो बालकनियों में लाए थे ना पकड़ करके मनुरंजन के लिए खड़े थे अब कैसे मारेगा कैसे तो आपको फार के फेक और जंडल में भाग गया भगवान भगवान शर्वत्र भगवान है उसको सहे, नाम जब करते हुए भगवान से प्रार्थना करें, देखो किसी भी मारगे में चलने पर किसी बी नोकरी में जाये तो उसके हिसाब से उसके प्रश्न उते हैं उनको पास कर लो आप, उस पद में पहुंच जाओ, अगर टीचर बनना है तो इतना पड़ा लिखा होना चाहिए, इतना इसे इसे, उसकी ट्रेनिंग होती है, तो ये परंपद है, अध्यात्म में भगवान की प्राप्ति कर, तो उसकी कसोटी होती है, आपके हरदय में काम, क प्रोध लोव ये, और बाहर निंदा, इस्तुति अपमान ये, अब दोनों सीवध करके निकल जाओ, मुक्त हो गए, संसार पर विजय प्राप्त कर लिए, भगवान को प्राप्त कर लिया, इसमें कोई इस्त्री पुरुष का मतलब नहीं है, ये सरीर है, हम तुम साब एक ह की भगवान के अंस हैं, तो नाम जब करो, अच्छे आच्रण करो, दूसरों के प्रत्सत बिवहार अपने करतबे का पालन करो, आगे भगवान देख लेंगे